पेंशनर्स, एक सर्विसमेन एंड सिवील और डिफेंस पेंशनर्स, पेंशन ड्रॉ करते हैं स्टेट बेंक अप इंडिया से, इस वी आई ने एक ऐसे सेवा लांच किया, जिसे आप घर बैठे, आपका पेंशन का हर डिटेल्स को आप जान सकते हैं, जैसे कि आपका इस महिन हमें कितना पेंशन बना है, कितना डिडाक्शन हुआ है, अगर आपका इंकाम टैक्स कोई डिडाक्ट हुआ है, तो वो कितना हुआ है, और कितना होना चाहिए, अगर आपका कोई इन्वेस्टमेंट है, और उसका टीडियस डिडाक्शन किया, वो कितना डिडाक्शन हुआ है आपको कोई areas मिले बला था वो मिला या नहीं अगर मिला है तो कितना मिला और कितना मिलना चाहिए था वो सारी details आपको घर बैठे आपका अपना mobile phone से आप चेक कर सकते हैं so friends आज इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम चेक कर सकेंगे घर बैठे अपने mobile से कि आपका pension का सारे details so HBI से जो लोग pension ले रहे हैं उनसे एक request है कि वीडियो को आप पूरा देखें ताकि आप सारी details को जान सकें सबसे पहले हम बताएंगे कैसे आपको इस प्रोसेस में registration करना है और उसके बाद फिर registration करने का बाद जो जो सुविधाई HBI पुदान करती हैं कौन-कौन सा सुविधाई है और उसका सारे details आपको live demo दिखाएंगे वीडियो में जाने से पहले आपसे request है अगर इस channel को आपने अभी तक subscribe नहीं किया तो जुरूर subscribe करें और अगर आप subscribe पहले ही कर चुक रहे हैं तो इस वीडियो को like करें शेयर करें ताकि information ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच पाएं तो सबसे पहले देख लेते हैं कि इसका registration process registration करने के लिए sbi pension seba का जो website उसमें आपको login करना परेगा www.pensionseba.sbi इसका link मेरा इस video का description box में भी दिया हुआ है आप उस पर click करके आप direct website में पहुँच सकते हैं या फिर आप अपना browser में type करें www.pensionseba.sbi जैसे आप website में इंटर करेंगे आपका एक home page खोल जाएगा जिसमें लिखा रहेगा welcome to pension seba उसमें देखिए उपर right corner में चार बटन है home registration sign in how do I तो registration process को जानने के लिए आप how do I में click करें अगर आप इसमें click करेंगे तो registration process आपको detail में step by step लिखा होगा उसको पढ़के आप registration को कर सकते हैं registration करने के लिए आप registration जो बटन है इस पर आप click करें जैसे आप click करेंगे तो इस टाइप का एक interface आपको सामने आ जाएगा इसमें लिखिए पेंशनार्स registration step 1 step 2 and step 3 step 1 में आपको अपना user id एक create करना है user id आप आपने इसाप से create कर सकते हैं इसके बाद आपका जिस account से जिस hvi account से आपको pension मिल रहा है उस account का number देना है आपका data barth देना है आपका branch code देना है जिस branch से आप pension ले रहा है और आपका उस branch में जो email id दिया हु bank में जो detail पहले से आपने दिया हुआ है उससे match करना चाहिए अगर match नहीं करेगा तो आपका registration नहीं हो पाएगा इस सारे details जैसे आप भर देंगे तो आपका step 2 में आए आएगा step 2 में आपको एक password create करना है जो की आपका 8 characters का होगा और password का जो नियम है पनियुमिलिक होगा ए आपको दो profile question चूज करना होगा जिसका answer उसमें दिया रहेगा वो भी आपको slate करना है और यह जो profile question आपको भूल गए आपना password या user ID तो इस समय इसको recover करने में आपको मर्यद करेगा जैसे आप registration process को complete करेंगे एक email आपका notification आपका mail ID में registered जो email है उसमें जायेगा और उसमें Link होगा उस Link पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका activate हो जाएगा pension सेवा का registration फिर आप क्या करेंगे next आपको जाना है SBI pension सेवा का home page में जैसे जाएंगे उसमें देखिए उपर एक login करके page है उसमें क्लिक करेंगे तो उस पर click करते ही आपका ऐसे एक interface कुल जाएगा यहां आपको user ID, password और यह capture देना है यह देखिए आप जैसे login button प्रेस करेंगे तो आपका next interface खुल जाएगा अब देखिए कि इसमें क्या-क्या features उप्रद्द है देखिए features में सबसे पहले आपको मिलेगा dashboard तो dashboard जैसे खुलेंगे देखिए इस तरह का dashboard आएगा जिसमें आपका basic details details होगा आपका last pension details होगा and other details होगा और left side में जैसे आप देख सकते हैं dashboard आपका profile details, certificate details, transaction details, area calculation sheet, pension sleep, form 16, investment details, financial details and pension loan यह सारे details आपको एक-एक करके एक-एक windows में आपको देखिएगा तो dashboard में जो चीज है आपने देख लिया इसमें आपका basic details, आपका last pension details and other details आपको इसमें show कर रहा है और कोई latest जो notification है वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा आप देख सकते है right side में नीचे next आप चलते है profile details में, जैसे आप profile details में click करेंगे तो आपका देखिए profile आपका इसमें show कर रहा है जैसे category or pensioner defense, PPO number आपका name और आपका यहाँ पे सारे details है आपका account number, PPO number आपका email id, pen number आपका address यह सारे details इसमें show कर रहा है next है आपका certificate details, certificate details में आपका PPO basic details हो करेगा उसके नीचे होगा आपने last जो है pension certificate life certificate या फिर आपका employment certificate आपने कब जमा किया और कब due है, वो सारे details आपको देदेगा, इसमें लेखिए यहाँ पर जैसे आप देख सकते है, life certificate उसका valid from and valid to दोनों date दिया हुआ, यानि कि इस date का आपको फिर से यह आपको life certificate जमा करना है, अगर आप re-employed है तो आपको employment certificate जमा करना है, next है आपका transaction details, transaction details में आप जैसे click करेंगे तो आपका जितना भी pension मिला हुआ हुआ है, उस आपका pension जो credit हुआ है, आपका कोई area credit हुआ है, DA area credit हुआ है, OROP का area credit हुआ है, और 7CPC का कोई area आपका due था, वो credit हुआ है, वो सारे details आपको इसमें मिल जाएगा, आप इसमें से check कर सकते हैं, next है area calculation sheet, अगर कोई area आपका due था, जैसे कि आपका कोई revision था pension का, और कोई gratitude revision, commutation revision, OROP का revision, या फिर किसी भी तरह का कोई revision था, और उसके वज़े से आपको area आप जहाँ entitled थे, त वो सारे details आपको इसमें मिल जाएगा, इस पर आप एक report generate करके, आप PDF में इसको download भी कर सकते हैं, नीचे जैसे button दिया हुआ है, export to PDF, view, generated report, ये सारे buttons को आप click करके, आप जो calculation sheet है, उसको आप download कर सकते हैं, next है आपका pension sleep, pension sleep, आपका इसमें किसी भी साल का, किसी भी महिने का pension sleep जफ से ये digitalization हुआ है, लगबाग 7-8 साल तक का इसमें available है, वो सारे pension details आपको मिल जाएगा, किसी भी माइना का चेक कर सकते हैं, और उसको download भी कर सकते हैं, देखें, जैसे आप यहाँ पे month and year दे देंगे, और यहाँ पे जैसे generate करेंगे, आप इसमें download कर सकते हैं, download button दबा है, आपका pension, gross pension कितना है, आपका income tax कट रहा है, तो किद ना कट रहा है, सारे details pension का related जो भी है, आप इसमें देख सकते हैं, आपका accommodation restore का होगा, आपका एक सजाला accommodation है, वो भी आपको सो करेगा इसमें, और आपका जो personal details है, वो तो इसमें है ही, सुरू में यह आप देख सकते जैसे, यह जो सारे चीज़े हैं, वो stable pensioners, defense pensioners, state government pensioners, किसी भी तरह का pension, जो भी SBI से pension draw कर रहा है, यह सब के लिए applicable है, next है, form 16, अगर आपको income tax file करना है, तो form 16 बहुत ही ज़रोडी है, form 16 के लिए आपको अभी bank का चक्कर लगना नहीं परेगा, आप, आपका mobile से या आपका घर पे, laptop या desktop PC से, आप form 16 को डाउलोड कर सकते हैं, जैसे left side में देखिए, यह interface button है, form 16, यहाँ पर जैसे click करेंगे, आपका इस तरह का form 16 income certificate एक खुल जाएगा, ठीक है, इंकम certificate जो है, आपका form 16 ही है, इसमें आपका सारे details रहेगा, आपका एक साल का किसना income था, अगर इसमें मिल जाएगा, next है आपका investment details, investment details में, आपका कोई भी investment, जो भी आप invest किया, यहाँ पे, SVI में, वो सारे details आपको इसमें मिल जाएगा, आपका कोई FD होगा, या जो भी कोई small savings investment, या long time या short time के लिए, जो भी आप invest किया, वो सारे details उस पर, अगर TDS कटा है, तो वो भ इसमें details आप इस पर जाके देख सकते हैं, next है, financial details में, आपका pension का जो details है, वो आपको मिल जाएगा, जैसे कि, जो भी आपका credit हुआ है, आपका account में, जैसे PPO financial details, PPO financial details आप देख सकते हैं, इसमें दिया हुआ है, इसमें आपका basic pension, DA, DA percentage, सारे details, जो है, PSU अगर autonomous है, तो उन आपका show कर रहा है, आपका commutation details, graduate details, इस सारी चीज़ें इसमें आपको मिल जाएगा, next है, आपका pension loan, देखिए, pension पर आपको loan मिल सकता है, अगर आपको loan का जरुरत है, तो इसमें इस पर आगर जैसे आप click करेंगे, तो आपका एक अलाग से window खुल जाएगा, इसमें आपका approach करने का जरुरत नहीं है, automatically आपका account में loan credit हो जाएगा, वो amount आपका account में आ जाएगा, बहुत ही आसान तरीका है, यह services जो provide कर रहे है, SBI pensioners का विलाओ के लिए, इस service को आप अगर उपलवद कर पाएंगे, तो देखिए, जिन्दी कितना आसान हो जाएगा, ना तो आपको S social distancing एक बहुत बड़ी issue है, तो आपको कहीं बहार जाने का ज़रुत नहीं है, आपको किसी भी तरह का कोई risk factor कुछ ही नहीं, बहार जाने का infection का कोई risk नहीं है, घर बैटे आप इसको इस विलाओ को भलब कर सकते हैं, तो यह था SBI pension सिभा का वारे में सारी जानकरी है, इसके क्लिक करके भी आप जान सकते हैं, सो फ्रेंट्स अमीद्धा कि यह वीडियो में जो information दिया हुआ है, आपको अच्छा लगा होगा, वीडियो का अंत में आप से request है कि इस चैनल को subscribe करे, like करे, share करे, जै हिंद, जै भरोत